कोरोना वाइरस की चपेट में बॉल्लवूट के शेहंशा अमिताब बच्चन और उनके बेटे अभिशेख बच्चन भी आ गए हैं अमिताब और अभिशेख ने खुद ट्वीट कर इस बात की जानकारी अपने फ्रैंस को दी है अमिताब और अभिशेख फिलहाल मुंबई के नानावटी अस्पताल के आईसुलेशन यूनिट में भड़ती है अस्पताल ने कहा है कि अमिताब में कोरोना के खलके लक्षण है और उनकी हालत स्थे है लेकिन आपको बता दे कि जब से अमिताब बच्चन के कोरोना पॉजिटिव होने की ख़वर सामने आई है तब से बॉलिवूड और फैंस उनकी ठीक होने की दुआ कर रहे है आम फैंस के साथ ही साथ बॉलिवूड सेलेप्स, खेल जगत के सतारे और साथ ही साथ नेता भी अमिताब के स्वास सुधार के लिए प्रातना कर रहे हैं कई सितारों ने सोशल मीडिया पर अपनी अपनी प्रतिक्रिया देते हुए पहतर स्वास्त की प्रातना की है अमिताब बच्चन के चाहनेवालों की कमी नहीं है, ना सिर्फ देश में, बलकि विदेशों में भी अमिताब की तग्री फैन फॉलोइंग है ऐसे में सोशल मीडिया पर फैन्स अमिताब बच्चन के जल्दी स्वस्थ होने की प्रात्मा कर रहे हैं और साथ ही साथ आक्टर की पुरानी तस्वीरे में शेयर कर रहे हैं आई ये सुनते हैं क्या लाश खेर का क्या कुछ कहना है मैं कभी आपके किसी भी टुईट पर आज तक रियक्ट नहीं कर पाया लेकिन ये पहला लम्हा है जब मैं थोड़ा भाविभोर हुआ हूँ और इश्वर से ये प्रार्थना करता हूँ कि आप जल्दी से स्वस्थ हों क्यों क्योंकि देखिए दवाओं का काम दवा करेगी लेकिन दवाओं का काम ये कुछ अलग बात होती है मैं मानता हूँ कि आप नजाने असंख्य प्रार्थनाओं में हैं कोटी कोटी दुआओं में आप हैं और आपको पूरा विश्व बहुत प्यार करता है आप सिर्फ इस फिल्म जगत के महानायक नहीं हैं परंतू इस पूर्ण जगत के एक संस्कृति के भारतिय संस्कृति के दियोतक हैं और हम आपको अपना आदर्श और मेरुदंड मानते हैं संस्कृति के ये कोई वाइरस ये ऐसा प्रकृतिने जन्माया नहीं है ये मनुष्य का जन्माया हुआ है और मनुष्य से मैं जादा कुछ आशाएं भी नहीं रखता हूं साहब आप तो हमारे बड़े हैं आदर्च हैं लेकिन इस जीवन में जितनी भी मानवता की बात करने वाले हैं वो हत्यार जब बनाते हैं ताकि सब लोग आपस में लड़ते रहें और हत्यार बिखते रहें सब कुछ व्यापार पर निवर करता देखिए एक होती है बीमारी और एक होती है बदकारी यह बदकारी है जिसका नाम है करोना इसारा विश्व आपके लिए प्रार्थना कर रहा है मैं हृदय से इश्वर से यह मनोकामना करता हूं कि आप जल्दी से यह कॉरिंटीन अपना कर करके और बिल्कुल नेगेटिव होके आएं और हम सब को फिर से ऐसे मुस्काते होए दिखकर हमारा पूरा भारत को खुशी दें और पूरे भारत को मुस्कान दें